अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका आपके अपने YouTube channel sky tech में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे सऊदी अरब की NCB Bank के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों का NCB Bank में अकाउंट है उन लोगों को ये बात अब तो पता चल ही गई होगी कि इसका नाम चेंज करके NCB Bank से SNB Bank नाम रख दिया गया है। तो अरेबिक में तो इसका नाम सेम ही है alahli बैंक, लेकिन इंग्लिश में इसका नाम चेंज करके NCB से SNB रख दिया गया है। तो इसका जो एप्लीकेशन का लोगो है वो भी चेंज कर दिया गया है, लेकिन जो इसका मोबाइल एप्लीकेशन है क्या उसका इंटरफेस या फिर कुछ नए फीचर्स ऐड किए गए हैं या फिर इंटरफेस चेंज किया गया है, आज की इस video में हम समझते हैं इसी बारे में। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव और टेक्निकल वीडियोस आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके नाम की। जी हाँ दोस्तों, पहले इसका नाम था NCB Bank, तो जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल कॉमर्शियल बैंक, लेकिन अब इसका नाम रख दिया गया है SNB Bank, जिसका नाम होता, जिसका जो फुल फॉर्म है वो है सऊदी नेशनल बैंक। तो पहले इसका लोगो जो था तो सभी को पता है इस तरह का था, लेकिन अब इसका लोगो चेंज करके इस तरह का बना दिया गया है। तो जब आप एप्लीकेशन में लॉगिन होते हैं तो आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से इसका इंटरफेस जो है वो चेंज कर दिया गया है। आप अपना अकाउंट जब ओपन करेंगे अपने मोबाइल फ़ोन में तो आप देख सकते हैं इसका पूरा इंटरफेस चेंज कर दिया गया है, लेकिन फीचर सारे वही हैं, जितने भी फीचर्स थे पहले वो आज भी वही हैं, लेकिन एक फ़ीचर जो है इसका वो नया ऐड किया गया है। अब आप अपना नेशनल एड्रेस अपने NCB Bank account से निकाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने कुछ ऑनलाइन ऑर्डर किया है और आपको अपने एड्रेस की ज़रूरत है और आपको खुद नहीं पता है कि आपका एड्रेस क्या है, क्योंकि ये अरब कंट्री है, हम लोग अजनबी हैं, तो आप लोग अपना सीधा SNB Bank का अकाउंट लॉगिन कीजिए और आप सेटिंग में जाकर आप यहाँ से अपना जो नेशनल एड्रेस है वो निकाल सकते हैं, उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यही एक नया फीचर है जो इसमें ऐड किया गया है, बाकी सब कुछ सेम है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरी कंपनी के लोग हैं, तो सभी का अकाउंट जो है वो NCB Bank में है। तो जो जो लॉगिन कर रहा है वो ये पूछ रहा है कि आखिर ये हो क्या गया है। सब लोग ये समझ रहे हैं कि कुछ नया हो गया है या फिर हमारा जो अकाउंट है वो हैक हो गया है, क्योंकि सऊदी अरब में रहने वाले ज़्यादातर लोग कम पढ़े लिखे हैं या फिर नहीं पढ़े लिखे हैं। मैं सब की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर लोग कम पढ़े लिखे हैं, तो वो लोग नहीं समझ पाते हैं कि आखिर ये हो क्या गया है। तो जिन लोगों का ये बैंक अकाउंट जो है वो चेंज होके आ रहा है मोबाइल फ़ोन में, तो उन लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नाम चेंज किया गया है, एप्लीकेशन को अपडेट किया गया है, बाकी सब कुछ सेम है। कस्टमर सर्विस जितनी थी वो सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है, जैसा पहले था वैसा अब भी है। हम लोगों के लिए जो उसके कस्टमर हैं जिनका अकाउंट बैंक में है, उन लोगों के लिए बैंक का कोई भी फीचर या फिर कोई भी फंक्शन कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। बस बैंक का नाम चेंज हुआ है और वो भी सिर्फ इंग्लिश में चेंज हुआ है, अरेबिक में नहीं चेंज हुआ है। तो उम्मीद करता हूं कि जिन लोगों को इस बात से घबराहट थी कि आखिर ये हो क्या गया है एप्लीकेशन में, तो उन लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं लाता रहूँगा आप लोगों के लिए ऐसे ही टेक्निकल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय।